मर्यादा प्रसोत्तम प्रवुसी राम को ठीक दोपहर में बारा बजे भगवान सूर्य की केरणा से कैसे अभिसेख हो रहा था पूरा स्रातन भारत कौरों से अलोकित हो रहा था याद वुच्छाण हम सब के सामने कैसे आया या आप में से किसी से छुपावा नहीं है और बैन और वाईयों इस प्रकार के छण बार बार हमारे जीवन में आए ये जीवन तताव निलंतर बनी रहे इसी कावहान करने के लिए आज गाजियावाद संस्तिय छेत्र में आप सबसे संबाद करने के लिए मैं आपके बीच आया हूँ बैन और भाईयों पहले चरण का चुनाओं कल संपन होगा और दूसरे चरण में गाजियावाद में आपको लोगसभा के लिए अपने प्रत्याशी को चुन करके भेजना है पुरे गेस के अंदर आज एक ही लहर है एक ही स्वर्बूज रहा है और उत्तर दक्सिर्ण पूरा पस्यम मुझे इस दोरान लगभग पांच से छे राज्यों में जाने का उस्वर प्राप्त हुआ और में और भायों जो जनता की आवाज है वह जनता की आवाज आज देश की आवाज बन वही है और वह आवाज है कि फिर एक बार अब की बार मोधी सरकार और अब की बार 400 पार का जो ये नारा देश के अंदर गूज रहा है वेसे नहीं गूज रहा है इसके पीछे पिछले दस वर्स के अंदर वह परिवर्तन है हमारी पेड़ी सवा के साली है कि हमने नए भारत का अंदर्शन कर रहे है इस नए भारत में जिस नए भारत में आज दुनिया के अंदर भारत का सम्मान बढ़ रहा है जिस नए भारत की सीमाई सुरक्षित है आतंगबाद और नकसदबाद नियंतित हुआ है अराज़क्पां नियंतित हुई है बेटी और घ्यापारी सुरक्षित हुआ है बड़े बड़े इंफ्रास्ट्रेक्चर के कारे हो रहे हैं हाईवे, वेलवे, मेट्रो IIP, IAM, AIMS IIIT, World Class University दिल्ली से मेरट के बीच 12 लेन का हाईवे बन चुका है रैपिड रेल पर कार्या युतस्तर पर चलना है मेरट तक पहुंच चुकी है और इस वर्ष के अंतक मेरट सीटी के अंदर हम लोग मेट्रो का काम भी प्रारब कर चुके होंगे